क्या आप जानते हैं कि अमर करने वाला फल कहां है कहां है वो वरिक्ष जिसका फल खाकर इनसान कभी नहीं मरेगा सदियों से वैग्यानिक बड़े बड़े राजा महाराजा इस खोज में रहे हैं कि उन्हें कोई ना कोई ऐसी चीज मिले कोई पानी या फिर फल या कोई भी ऐसी जड़ी भूटी जो उन्हें अमर कर दे जो मृत्यू से उन्हें आजाद कर दे इतिहास गवा है कि मानव जाती हमेशा से ही मौत को टालने के उपाय ढूंती आई है चाहे हो राजा सिकंदर हो चाहे हो हिटलर चाहे हो माइकल जैक्सन सब ने अमर होने के लिए बहुत कुछ किया तो क्या वो जीवन का फल सच में है या फिर ये सरफ कहानियों और फिल्मों में ही देखने को मिलता है अगर है तो वो कहा है उसे किस ने बनाया और क्या किसी ने उस फल में से खाया है जी हाँ वो जीवन का फल सच में है और वो इसी धर्ती पर है इसके बारे में Bible में बड़े साफ शब्दों में लिखा है Bible बताती है कि जब परमेशर ने इस दुनिया की शृष्टी की तो परमे परमेश्वर ने तरा तरा के वरिक्ष लगाये थी। उत्पतिय भ्यायद दोस्त की नो आयत में लिखा थ। और यहावा परमेश्वर ने भूमी से सब भांती के वरिक्ष जो देखने में मनोहर और जिनके फल खाने में अच्छे हैं उगाये। और वाटिका के बीच में ग्यान के वरिक्ष का फल वे खाना दो क्या वे उसे चूए भी ना क्यूंकि जिस दिन वो उसका फल खाएंगे उसी दिन वे अवश्य मर जाएंगे। पर आदम और हवा ने पाप किया यानि की उन्होंने परमेश्वर की आग्या को तोड़ा और उस भले और बुरे के ग्य जीवन के शरिया था एक ऐसा फल जो उन्हें हमेशा के लिए अमर कर सकता था और वो फल खा जीवन के वरिक्ष का फलüzik पर इससे पह़ले कि अदम और हवा उस जीवन के Ouाप को खाकर फिर से अमर होते परमेश्वर ने आदम और हवा को अदन के बाग में से निकाल दिया औ प्रभाव में ही जीवन के वरिक्ष का फल खा लेते तो अमर तो हो जाते पर हमेशा के लिए पाप के गुलाम रहते हमेशा पाप करते और परमेश्वर कभी नहीं चाहता था इसलिए परमेश्वर ने उन्हें उस अदन की वाटिका से निकाला फिर अपने बेटे यिशु मसी को कुर्बान किया जिसने हम सब के पापों को अपने उपर ले लिया और क्रूस पर अपनी जान देकर हमें उस आदम और हवा के पाप से उस श्राप से आजाद किया और अब हमें उस आदम और हवा के शाप से अदाद करने के बाद परमेश्वर हमें अमर करेगा हमें उस जीवन के वरिक्ष के फल में से खाने को देगा ताकि हम परमेश्वर के साथ हमेशा हमेशा के लिए आनंद में रहें इसके बारे में बाइबल में उद्पतिय ध्यायत 3 उसकी 22 आयत में लिखा फिर यहावा परमेश्वन ने कहा मनुश्य भले बुरे का ग्यान पाकर हम मेंसे एक के समान हो गया है इसलिए अब ऐसा ना हो कि वे हाथ बढ़ा कर जीवन के वरिक्ष का फल भी तोड़ के खा ले और सदा जीवित रहे इसलिए यहावा परमेश्वन ने उसको अदन की वाटी का में से निकाल दिया कि वे भूमी पर खेती करे जिस में से वे बनाया गया था 24 आयत में लिखा इसलिए आदम को उसने निकाल दिया और जीवन के वरिक्ष के मार्ग का पहरा देने के लिए आदन की वाटी का के पूर्व की और करूबों को यानी स्वर्ग दूतों को और चारों और घूमने वाली ज्वाला मेतलवार को भी नियुक्त कर दिया वो अदन का बाग वो वाटी का इस धर्ती पर ही थी और आदम को उस वाटी का से निकाला गया था ना की धर्ती से आदम और हवा को परमेश्वर ने इस धर्ती पर बनाया था इसी धर्ती पर रहने के लिए परमेश्वर ने उन्हें बनाया था तो अगर स्वर्गदूर उस समय वाटिका के उस जीवन के वरिक्ष की रक्षा करते थे, तो क्या आज भी वो स्वर्गदूर उस वाटिका के उस वरिक्ष की रक्षा करते हैं, कहां है वो बाग, कहां है वो बाटिका, कहां है वो अधन के वरिक्ष, वो कोई छोटा मोटा बाग नहीं था वो लोगों के घरों में लगा कोई गार्डन नहीं था वो इतना बड़ा था कि उस मेंसे नदियां बहती थी इतना बड़ा बाग कहां गायब हो गया क्या वो किसी सरकार के कब्जे में है या फिर परमेश्वर उस बाग को ही स्वर्ग में ले गया वो अदन का बाग इस धरती पर ही था इसलिए परमेश्वर ने उस जीवन के वरिक्ष के मार्क का पहरा देने के लिए अदन की वाटिका का पहरा देने के लिए कदूबों को एंजल्स को न्युक्त किया ताकि इनसान कभी भी उस जीवन के फल को खा ना सके अब अगर उस समय वो जीवन का फल धर्ती पर था तो आज वो कहा है क्या किसी ने उस फल में से खाया है या फिर परमेशर उस वरिक्ष को स्वरग में ले गया क्योंकि अगर वो इस धर्ती पर होता तो आज इंसानों के पास होता तो कहां गया वो जीवन का फल क्या उस वरिक्ष को परमेश्व स्वरग ले गया इसका उत्तर है नहीं क्योंकि अगर ऐसा होता तो वाचा का संदूख भी स्वरग में होता वाचा का संदूख स्वरग में नहीं है वो भी धर्ती पर ही है उसे स्वर्ग में नहीं ले जा सकते क्योंकि उसके उपर जानवरों का लहू है क्योंकि बक्रों जानवरों का लहू हमें परमेशे के साथ मिला नहीं सकता इबरानी और जाय दस उसकी चार आयत में लिखा क्योंकि यह अन होना है कि बैलों और बक्रों का लहू पापों को दूर करे वाचा का संदूग जो मूसा ने इस धर्ती पर बनाया था वो उस वाचा के संदूग की नकल थी जो पहले से ही स्वर्ग में है जो वाचा का स्वर्ग के दर्शन में से देख कर बनाया था एक वाचा का संदूग स्वर्ग में है और दूसरा वाचा का संदूग इस धर्ती पर है और इसी तरह जीवन का पेड़ भी दो जगा पर स्थित है एक स्वर्ग में और दूसरा इस धर्ती पर जो जीवन का फल स्वर्ग में है उसके बारे में परकाशित वाक्य अध्याय दो उसकी साथ आयत में लिखा जो जैप आए मैं उसे उस जीवन के पेड में से जो परमेश्य के स्वर्ग लोक में है फल खाने को दूँगा ये जीवन का पेड़ स्वरग में है अब जीवन का पेड़ जो इस धर्ती पर है वो कहा है वो जीवन का पेड़ धर्ती के नीचे है वो जीवन का पेड़ अधन की वाटिका के सब पेड़ धर्ती के नीचे ही है इसके बारे में यहेज के लध्या 31 उसकी 16 आयत में लिखा है ज उसके गिरने के शब्द से जाती जाती थर थरा गई और अधन के सब वरिक्ष अर्थात लवानोन के उत्तम उत्तम वरिक्षों ने जितने उससे जल पाते हैं उन सबों ने अधर लोक में शांती पाई 18 आयत में लिखा, इसलिए महिमा और बढ़ाई के विशे में अधन के वरिक्षों में से तु किसके समान हैं? तू तो अधन के और वरिक्षों के साथ अधर लोक में उतारा जाएगा क्या आप जानते हैं कि धर्ती के नीचे कक्षे हैं, कोठरियां हैं, अगर आपने वो वीडियो देखी हैं, जिसमें मैंने बताया हैं कि नरत कहां पर हैं, तो आपको पता होगा कि धर्ती के नीचे कमरे हैं और वहां पर मंजिले हैं, धर्ती के नीचे क्रस्ट और मैंटल के ब जवाजे हैं, धर्ती के नीचे, पहाडों के नीचे कक्ष बने हुए हैं। जो बाइवल की आयतें मैंने पढ़ी हैं, वो साफ साफ बताती हैं कि अदन के वरिक्ष धर्ती के नीचे हैं। अब नूह के जल पर लएके समय के आसपास ऐसा हो सकता है कि परमेशन उस अदन की वा उसकी चार आयत में लिखा कि उस दिन वय यन ईशुमती जयतून के परवत पर पाऊं रखेगा जो पूर्व की और यरूशलम के सामने हैं। तब जयतून का परवत पूर्व से लेकर पस्चिन तक बीचों बीच से फट कर बहुत बड़ा खड़ा हो जाएगा। तब आधा उसका नाम भी एक ही माना जाएगा। इस वचन में लिखा है कि येशुमसी इस धर्ति पर 1000 साल के लिए राज्य करेंगे। येशुमसी आत्मा में नहीं बलकि शारीरिक रूप में इस धर्ति पर राज्य करेंगे। और उनका सीहासन यरूशलम शहर में होगा। इसके बार ये वही एक हजार साल का समय होगा, जब येश्यु मसी इस धर्ती पर राज्य करेंगे, और उस समय परमेश्वर धर्ती के नीचे से उस अदन के वरिक्षों को बाहर निकालेगा, और उस समय परमेश्य के सिहासन से एक नदी निकलेगी, जिसके किनारों पर वरिक्ष और उनका फलना कभी बंद ना होगा, क्यूंकि नदी का जल पवित्र स्थान से निकला है, उन में महीने महीने नए नए फल लगेंगे, उनका फल तो खाने के और पते औशधी के काप आएंगे, ये वरिक्ष चंगा करने वाले वरिक्ष होंगे, इनका फल खाने से लोग यह वचन बताता है कि उस समय ऐसे लोग भी होंगे जिनको चंगाई की जरूरत होगी यानि कि वो हम जैसे शरीर में ही होंगे क्यूंकि यह सब रैप्चर के बाद होगा रैप्चर का मतलब है जब यशु मसी अपनी क्लीसिया को लेने आएंगे और जो धर्मी लोग होंगे ज और सब हवा में उठा लिये जाएंगे जब यशु मसी धर्ती पर राज्य करने आएंगे तब परमेश्वर उन अधन के वरिक्षों को धर्ती के नीचे से बाहर निकालेगा और तब लोग उन वरिक्षों के फलों को खाकर अमर रहेंगे जब यशु मसी धर्ती पर 1000 साल रा रहेंगे जैसे हम अभी रह रहे हैं तो वो लोग कैसे 1000 साल तक इस धर्ती पर जीएंगे इन ही वरिक्षों की वज़ा से ये सब रैप्चर के बाद होगा उस समय कुछ लोग तो महीमा मही शरीर में होंगे जो लोग रैप्चर के समय उठा लिये गए थे पर कुछ लोग सा भेर समझ गए तो समझ लेना कि आपने उस जीवन के फल को पा लिया क्या आप जानते हैं कि यिशु मसी की सलीव उसकी क्रॉस किस लकडी से बनी थी क्रॉस को युनानी भाशा में स्टोरोस बोला जाता है जिसका मतलब है खंबा लकडी का टुकड़ा जिसे जमीन में गाड जाता है एक पत्रस अध्याई 2 उसकी 24 आयत में लिखा वे आप ही हमारे पापों को अपनी देह पर लिये हुए करूस पर चड़ गया युनानी भाशा में यहां पर करूस के लिए जूलोन शब्द का इस्तेमाल किया गया है जिसका मतलब है लकडी या फिर खंबा प्रेरित युनानी भाशा में काठ शब्द की जगा भी जूलोन शब्द का इस्तेमाल किया गया है गलातियों अध्याई 3 उसकी 13 आयत में लिखा मसी ने जो हमारे लिए शापित बना हमें मोल लेकर व्यवस्था के शाप से चुड़ाया क्यूंकि लिखा है जो कोई काठ पर लटकाय जाता है वे शापित है और प्रेजितों के काम अध्याई 13 उसकी 29 आयत में लिखा जब उन्होंने उसके विशे में लिखी गई सब बातें पूरी की तो उसे क्रूस पर से उतरवा कर कबर में रखा असली भाशाओं में जिनमें बाइबल लिखी गई यानि इबरानी और के लिए अलग शब्द है क्रोस को युनानी भाशा में पेड यानि ट्री भी बोला जाता है और इस ट्री के लिए इस पेड के लिए जिस शब्द का इस्तेमाल किया गया है वो है जूलॉन परकाशित वाक्य अध्याय साथ उसकी 3 आयत में लिखा जब तक हम अपने परमेश शब्द दरूस शब्द से निकला है जिसका मतलब है बांज वरिक्ष ओक्त्री अब परकाशित वाक्य ध्याय नो उसकी 4 आयत में भी पेड के लिए डेंडरॉन शब्द इस्तेमाल किया गया है पर परकाशित वाक्य ध्याय दो उसकी 7 आयत में लिखा जो जैप आए मैं उस जीवन के पेड में से जो परमेशे के स्वर्ग लोक में हैं फल खाने को दूंगा और परकाशित वाके ध्याय बाईस उसकी 2 आयत में लिखा नदी के इस पार और उस पार जीवन का वरिक्ष था फिर 14 आयत में लिखा धन्य वे हैं जो अपने वस्त्र धो लेते हैं क्योंकि उन्हें जीवन के वरिक्ष के पास आने का अधिकार मिलेगा और अब तक के सबसे बड़े भेद के लिए तैयार हो जाएए इन तीनों आयतों में जो युनानी भाषा का शब्द जीवन के पेड के लिए इस्तेमाल किया गया है वो है जूलोन यानि की जीवन का पेड जिसक इस्तेमाल किया गया है एक पत्रस अध्याय दो उसकी 24 आयत में पत्रस ने कहा वे आप ही हमारे पापों को अपनी देह पर लिया हुआ क्रूस यानि जूलोन पर चड़ गया जीवन के पेड के लिए कोई और शब्द भी इस्तेमाल किया जा सकता था जैसे की डेंडरॉन अगर आप जानना चाहते हैं कि जीवन का वरिक्ष ट्री ओफ लाइफ कहां पर है तो बस येशु मसी की क्रॉस की तरफ देखें वही है जीवन का पेड वही है जीवन का फल वही है चंगाई का सोत्र वही है आशिश का सोत्र वही है अनंत जीवन वही है एटरनल लाइफ व जही है अमर करने वाला सोता तो आज क्यों ना हम इधर उधर भटकने की बजाए उस जीवन के फल को अपनाए येशु मसी को अपनाए उसे अपना उधार करता ग्रहन करे और अनन्त जीवन एटर्नल लाइफ को पाए योहना ध्याई 14 उसकी 6 आयत में लिखा येशु मसी ने क पर रखे गलत साबित नहीं कर सकते जो लोग येशु मसी को नहीं जानते मैं आपको चैलेंज करता हूं कि एक बार पर मेशर का स्वार चख करतो देखो एक बार येशु मसी के पास आ करतो देखो वह आपका धरम नहीं आपकी जिन्दगी बदल कर रख देगा पर मेशर आपको बताऊंगा कि येशु मसी के धरती पर एक हजार साल के राज्य के दौरान क्या कुछ होगा क्या येशु मसी का तीसरा आग्मन भी होगा गत्समनी बाग में येशु मसी के शरीर से खून का पसीना क्यों निकला मनुष्य के धरती पर आने से पहले इस धरती पर कौन पहर मनें रिश्ता था क्या शेतान खाना खाता हैं और इसका इंसानों से क्याश क्या लेना देना है अगर आप एस वीडियो से आशिशी Rs. है तो इस वीडियो को दूस्रों के साथ शेयर करे और दूसरों की आशिष का कारन दरे परमेश्र आपको आशितिक तो झाल